प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोविड 19 फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इसके साथ ही 26 राज्यों के 111 प्रशिक्षण केंद्रों में इस कार्यक्रम की शुरुआत हो गई है। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना से लड़ रही वर्तमान फोर्स को सपोर्ट करने के लिए देश में करीब एक लाख युवाओं को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य रखा गया है। ये कोर्स दो से तीन महीने में ही पूरा हो जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस अभियान से कोविड से लड़ रही हमारी हेल्थ सेक्टर की फ्रंटलाइन फोर्स को नई ऊर्जा भी मिलेगी और हमारे युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे।
मेडिकल टेक्नीशियन हो, नए नए उपकरणों की ट्रेनिंग हो, इसके लिए युवाओं को तैयार किया जा रहा है। इसमें नए युवाओं की स्किलिंग भी होगी और जो पहले से इस प्रकार से काम में ट्रेंड हो चुके हैं उनकी अपस्किलिंग भी होगी। इस अभियान से कोविड से लड़ रही हमारी हेल्थ सेक्टर की फ्रंटलाइन फोर्स को नई ऊर्जा भी मिलेगी और हमारे युवाओं रोजगार के नए अवसर के लिए उनके लिए सुविधा बनेगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दूसरी लहर में हम लोगों ने देखा कि इस वायरस का बार बार बदलता स्वरूप किस तरह की चुनौतियां हमारे सामने ला सकता है। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस हमारे बीच अभी भी है और इसके म्यूटेट होने की संभावना भी बनी हुई है। इसलिए हर इलाज और सावधानी के साथ आने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए हमें देश की तैयारियों को बढ़ाना होगा। इस महामारी ने दुनिया के हर देश, हर संस्था, हर समाज, हर परिवार, हर इंसान के सामर्थ्य को बार बार परखा है। वहीं इस महामारी ने विज्ञान, सरकार, समाज, संस्था और व्यक्ति के रूप में हमें अपनी क्षमताओं का विस्तार करने के लिए भी सतर्क किया है।
ये वायरस हमारे बीच अभी भी है और जब तक ये इसके म्यूटेड होने की संभावना भी बनी हुई है, इसलिए हर इलाज, हर सावधानी के साथ साथ आने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए हमें देश की तैयारियों को और ज्यादा बढ़ाना होगा।
देश में कोरोना की दूसरी लहर सुस्त पड़ गई है और नए मामलों के मुकाबले सक्रिय मामलों में लगातार कमी आ रही है। देश में तिहत्तर दिन बाद सक्रिय केस लोड घटकर आठ लाख से नीचे आ गया है। पिछले 24 घंटे में करीब नवासी हजार लोग वायरस को हराकर स्वस्थ हो चुके हैं। बीते एक दिन में सक्रिय मामलों में अट्ठाईस हजार की कमी आई है। देश में कोरोना के सात लाख अंठानवे हजार सक्रिय मामले ही बचे हैं। अब तक दो करोड़ पिचासी लाख से अधिक लोग ठीक हो चुके हैं। लगातार छत्तीसवें दिन दैनिक ठीक होने वालों की संख्या दैनिक नए मामलों से अधिक है। रिकवरी दर बढ़कर छियानवे फीसदी से अधिक हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटों में बासठ हजार चार नए मामले सामने आए हैं। अब तक अड़तीस दशमलव सात एक करोड़ नमूनों का परीक्षण किया गया है। साप्ताहिक और दैनिक सकारात्मकता दर पांच फीसदी से कम हो गई है। साप्ताहिक सकारात्मकता दर यानी पॉजिटिविटी रेट तीन दशमलव आठ शून्य फीसदी और दैनिक सकारात्मकता दर तीन दशमलव दो चार फीसदी हो गई है। देश में अब तक कोविड 19 वैक्सीन की 26 करोड़ नवासी लाख से अधिक डोज दी जा चुकी हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान 34 लाख से ज्यादा लोगों का टीकाकरण किया गया। बिहार, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, ओडिशा, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में 18 से 44 वर्ष आयु समूह के 10 लाख व्यक्तियों को कोविड वैक्सीन की पहली डोज दी गई है। इस समूह को अब तक कुल उनतीस लाख चौसठ हजार से ज्यादा वैक्सीन की डोज दी जा चुकी हैं। इनमें से पच्चीस लाख इक्यासी हजार लोगों को कोविड का पहला टीका और करीब तीन लाख तिरासी हजार लोगों को दूसरा टीका लगाया गया है। केंद्र सरकार ने अब तक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कोविड टीके की सत्ताईस दशमलव दो आठ करोड़ से अधिक खुराक अब तक मुहैया कराई हैं। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पास अब भी टीके की दो दशमलव एक आठ करोड़ से ज्यादा खुराक उपलब्ध हैं, जिन्हें दिया जाना बाकी है। इसके अलावा टीके की छप्पन लाख सत्तर हजार से ज्यादा खुराक अगले तीन दिनों में उपलब्ध होंगी। भारतीय रिजर्व बैंक ने कहा है कि टीकाकरण देश के आर्थिक सुधार को आकार देगा। रिजर्व बैंक ने कहा है कि अर्थव्यवस्था में पर्याप्त लचीलापन और मजबूत बुनियाद है, जिससे वो महामारी का सामना करके पटरी पर लौटने में सक्षम है। अर्थव्यवस्था की स्थिति के बारे में एक लेख में केंद्रीय बैंक ने फिर कहा कि ये सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि अर्थव्यवस्था का पटरी पर आना व्यापार में निवेश और उत्पादकता में वृद्धि की मजबूत नींव पर आधारित हो। रेलवे ने बत्तीस हजार मीट्रिक टन तरल चिकित्सा ऑक्सीजन की आपूर्ति करके नया कीर्तिमान बनाया है। विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों तक इन रेलगाड़ियों ने अपने एक हजार आठ सौ तीस टैंकरों के जरिए करीब बत्तीस हजार सत्रह मीट्रिक टन चिकित्सा ऑक्सीजन की आपूर्ति की है। ऑक्सीजन एक्सप्रेस गाड़ियां अब तक चार सौ तैंतालीस फेरे लगा चुकी हैं। दक्षिणी राज्यों को सत्रह हजार छह सौ मीट्रिक टन से अधिक तरल चिकित्सा ऑक्सीजन की आपूर्ति की गई है। इनमें से पांच हजार छह सौ मीट्रिक टन से अधिक तमिलनाडु को, तीन हजार दो सौ मीट्रिक टन से ज्यादा तेलंगाना को, चार हजार मीट्रिक टन आंध्र प्रदेश को और चार हजार एक सौ मीट्रिक टन कर्नाटक को पहुंचाई गई हैं।